नमस्कार। तीन राज्यों में बीजेपी को मिली प्रचंड जीत के बावजूद चर्चा की केंद्र में झारखंड है। दरअसल सवाल ये होना चाहिए था कि राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में मुख्यमंत्री कौन होगा, लेकिन सवाल पूरे देश भर में ये तैर रहा है कि पैसों की गिनती जो जारी है कब बंद होगा। दरअसल जो मीडिया में खबरें निकल करके आ रही है, किसी संस्थान में 50 करोड़, किसी में 100 करोड़, किसी में 150 करोड़, तो किसी ने 200 करोड़ और किसी किसी ने तो तीन तीन सौ करोड़ रुपए का जिक्र किया है। दरअसल हम लोग चर्चा कर रहे हैं कांग्रेस के rajysabha sansad dhiraj sahu से संबंधित ठिकानों पे जो इनकम टैक्स का छापा पिछले दो दिनों से चल रहा है, उससे संबंधित खबर की। दरअसल यह खबर इसलिए भी राष्ट्रीय स्तर पे चर्चा के विषय बनी हुई है क्योंकि प्रधानमंत्री मोदी ने दैनिक भास्कर के खबर को अपने पेज पे ट्वीट किया है और वो खबर धीरज साहू से संबंधित ही है। उन्होंने ट्वीट करते हुए कई सारी चीज़ें लिखी है जिसमें भ्रष्टाचार का भी जिक्र किया है। हमारे साथ सनी सरद हैं, मनोज पांडे हैं और हम लोग बातचीत करेंगे कि दरअसल ये ऐसी परिस्थितियां क्यों बनी है और तब जबकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 200 करोड़ रुपए से संबंधित खबर को अपने पे, पेज पर जगह दी है, लेकिन बाबूलाल मरांडी जो झारखंड बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष हैं वो ये बोल रहे हैं कि ये जो रकम है वो 300 करोड़ रुपए का है। मनोज पांडे अभी जस्ट थोड़ी देर पहले जो है बाबूलाल की प्रेस कॉन्फ्रेंस करके लौटे हैं। पांडे जी, सबसे पहले तो सवाल है कि ये 200 करोड़ है, 50 करोड़ है कि 300 करोड़ है? बाबूलाल क्या बोल रहे हैं?
बाबूलाल ने आशंका जताई है कि 300 करोड़ प्लस। तो ये आंकड़ा महत्वपूर्ण नहीं है, महत्वपूर्ण है जो बीजेपी इसको लेकर पूरे देश भर में आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की और एक जो नैरेटिव है उसको सेट करने का कि कांग्रेस मतलब भ्रष्टाचार। बाबूलाल ने इसको ऐसे जोड़ा है कि ये कांग्रेस का ही सिर्फ पैसा नहीं है, ये धीरज साहू जी का ही पैसा नहीं है। उन्होंने आशंका व्यक्त की है कि राज्य के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन का भी पैसा है, इसीलिए वो कह रहे हैं कि तत्काल धीरज साहू की गिरफ्तारी होनी चाहिए और उनसे सख्ती से पूछताछ करनी चाहिए कि ये पैसा किसका किसका है और कहाँ से आया है। उन्होंने एक अपना बयान दिया कि चूंकि ईडी की जब छापेमारी शुरू हुई झारखंड में तो कई लोगों ने अपने पैसे को एम्बुलेंस के माध्यम से, दूसरी गाड़ियों के माध्यम से बिहार, बंगाल और उड़ीसा इन राज्यों में भेजा। बोले उसी का ये एक हिस्सा है।
सनी जी, पांडे जी बोल रहे हैं कि आंकड़ा महत्वपूर्ण नहीं है, जो चीज़ें घट रही हैं वो महत्वपूर्ण है। प्रधानमंत्री क्या बोल रहे हैं, बाबूलाल क्या बोल रहे हैं और जो परिस्थितियां हैं वो क्या है। लेकिन आपके हाथ में अखबार है और आंकड़ों पे इसलिए भी बात कर रहे हैं कि सोशल मीडिया पे लोग पूछ रहे हैं कि भाई सही आंकड़ा क्या है। तो इनकम टैक्स के तरफ से तो कोई सार्वजनिक सूचना जारी नहीं किया गया है, तो आपके हाथों में जो आंकड़ा है वो क्या बोलता है?
तो देखिए, जब तक ऑफिशियली ये पूरी गिनती पूरी नहीं हो जाती, इनकम टैक्स विभाग की जो एक प्रक्रिया होती है वो प्रक्रिया पूरी नहीं हो जाती, तब तक ऑफिशियली तो ये जान पाना मुश्किल है कि आखिर कितने पैसे बरामद हुए हैं। लेकिन अखबारों में अलग अलग रिपोर्टें छपी है और वो अखबार की कॉपी जो है मेरे हाथ में है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जिस अखबार के कटिंग को अपने ट्वीट में जगह दिया है वो दैनिक भास्कर, यही दैनिक भास्कर है, रांची संस्करण से छपा हुआ, जिस पर छपा है कि 200 करोड़ कैश मिले, गिनती जारी। इस अखबार में ये भी लिखा है कि उड़ीसा के सतपुड़ा में जहां पर छापामारी के दौरान नौ अलमीरे में पैसे मिले, उस पैसे को ले जाने के लिए इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के अधिकारी के पास आ, सामान नहीं थे। जब वो बाजार गए बैग खरीदने के लिए तो एक बैग ही मिले बाजार में, उससे ज़्यादा बैग नहीं थे, तो बैग ही नहीं थे पैसा रखने के लिए।
मतलब मार्केट में बैग ही समाप्त हो गया।
उसके बाद आसपास जितने बोरे मिले उस बोरे में पैसे को भर के वहाँ से ले जाया गया और दो तीन मशीन जितनी मशीनें से रुपए गिने जा रहे थे वो मशीन भी खराब हो गए और आज दिन भर भी गिनती चली है।
ये, ये खबर ये मिली सनी कि हैदराबाद से मशीन मंगाया गया है।
उस अब बिल्कुल हाईटेक मशीन मंगाया जा रहा है, क्योंकि इतना मशीन, देखिए इसको तो आप इसे आम भाषा में कहें तो खुदरा रुपया है कि चूँकि सौ दो सौ का नोट है, पहले तो दो हज़ार का नोट रहता था तो वो तुरंत गिना जाता था, पाँच सौ के नोट कम है और सौ दो सौ के नोट ज़्यादा हैं, इसलिए गिनने में ज़्यादा वक्त लग रहा है और यही वजह है कि नौ अलमीरे में जगह ही मिला है।
अच्छा, दैनिक भास्कर को आपने सबसे पहले रखा है, तो क्या प्रधानमंत्री ट्वीट किए हैं उसके पीछे की एक वजह कि सबसे पहले इसी का आंकड़ा को दिखाया जाए?
बिल्कुल, देखिए प्रधान ऑफिशियली तो ये कोई जारी करके अभी तक बताया नहीं है विभाग की तरफ से कि कितने पैसे मिले हैं। चूँकि प्रधानमंत्री ट्वीट कर चुके हैं, इसका मतलब प्रधानमंत्री के पास कुछ ऑफिशियली हो सकता है कि अनऑफिशियली इनपुट हो, या फिर दैनिक भास्कर पर सबसे अधिक विश्वास हो, या फिर हो सकता है कि प्रधानमंत्री के जो ट्वीट हैंडल करने वाले लोग हैं उन तक जो अखबार की कटिंग पहुंची होगी उसमें सबसे अधिक पैसा इसी में लिखा गया है, इसीलिए ये ट्वीट किया गया है। लेकिन आपको देखिए कि ये रांची,
पॉलिटिकली परसेप्शन बनाने में भी जो है एक मदद कर सकता है ये।
मुझे लगता है कि देखिए दो मकसद, दो मामला है। एक तो अभी कि झारखंड में अभी तो लोकसभा का चुनाव होना है, उसके बाद झारखंड में भी चुनाव होना है। दूसरा एक सबसे बड़ी खबर आज लोकसभा से ये निकल कर आई कि महुआ मोइत्रा की सदस्यता खत्म हो गई, तो पूरा मामला और सिंपैथी जो है कांग्रेस की तरफ जाए, उससे पहले पूरा इसको डाइवर्ट किस तरह से कर देना है। और देखिए जो ट्वीट किया गया है, जिस शब्दों का चयन किया गया है, जिस इमोजी का चयन किया गया है, वो इमोजी देखिए आप देश के प्रधानमंत्री ने उसका चयन किया है। अक्सर हम और आप कोई जोक लिखने वक्त या फिर एक दूसरे को दोस्त को कुछ लिखते वक्त वो इमोजी स्माइली का और उसमें इसे दांत निकाल के हंसने वाले इमोजी का इस्तेमाल करते हैं। तो प्रधानमंत्री
मतलब इस तरीके की बड़ी खबरें और ख़ास करके जो गंभीरतापूर्ण तरीके से सोचने विचारने वाली खबर है कि जो एक लिमिट है दो लाख रुपया तक रखने का कैश, आप दो दो सौ करोड़ रुपया निकल रहा है, उससे संबंधित एक खबर ट्वीट कर रहे हैं और काफ़ी हल्के तरीके से ट्वीट किया है।
हाँ। हाँ बिल्कुल, देखिए इसकी भी चर्चा है सोशल मीडिया पर, चूँकि अब तो कोई भी कोई भी ऐसी बात हो उसका पक्ष विपक्ष दोनों आ जाता है, हर एक पहलू आ जाता है। लेकिन थोड़ा अखबार दिखा दे रहे हैं जो रांची से अखबार कल छपी, आज छप कर आई है, उसमें क्या कुछ छपा है। तो सब कोई समझ रहा है कि 200 करोड़ जो है सबसे अधिक छपी है। लेकिन रांची से एक अखबार यहाँ पर शुभम संदेश नाम का अखबार जो है ये छप रहा है और आज जिस तरह से पांडे जी बता रहे हैं कि बाबूलाल मरांडी बोल रहे हैं कि ये 300 करोड़ के से भी अधिक जाएगा, तो ये शुभम संदेश ने आज ही लिख दिया है कि 300 करोड़ नकदी जब्त।
मतलब प्रधानमंत्री ने दैनिक भास्कर को चुना है कोट करने के लिए 200 करोड़ और बाबूलाल ने चुना है 300 करोड़ शुभम संदेश को।
इसके तीन शुभम संदेश को। फिर आगे आइए प्रभात खबर। प्रभात खबर हमेशा जो है बहुत संयमित होकर ऐसे मामलों में लिखा करता है। हालांकि एक बार विवाद पड़ गया था जब अनूप सिंह के यहाँ छापा पड़ा था, उसमें जब अखबार में लिख दिया गया, उसके बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस करके जिस तरह से बताया गया कि कैसे भाई ऐसा लिख दिया गया। लेकिन इस मामले में देखिए प्रभात खबर ने लिखा कि सांसद धीरज साहू के ठिकानों से 50 करोड़ नकद मिले, 30 अलमारियों से भरे हैं नोट, बड़ी मशीनों से की जा रही है गिनती। इसके बाद आप अखबार देखिए, दूसरा अखबार ये दैनिक जागरण।
दैनिक जागरण।
दैनिक जागरण लिखा है कि कांग्रेस के राज्यसभा सदस्य धीरज साहू के ठिकानों से डेढ़ सौ करोड़, मतलब मध्य क्रम में ये चल रहे हैं। हिंदुस्तान में एक खबर छपी है कि धीरज साहू के ठिकानों से मिले एक सौ करोड़ रुपए। और इस
मतलब 50 करोड़ से लेकर के 300 करोड़ रुपए तक का जिक्र है, कोई 250 करोड़ नहीं लिखा है, नहीं तो 50 करोड़, 100 करोड़, 150 करोड़, 200 करोड़ और उसके बाद सीधे जो है 300 करोड़ पे बातें चली गई है। लेकिन
देखिए दो तरह के मामले में, एक तो जैसे ऐसे भी जो, जो कार्रवाई चल रही है और इस बीच खबर छापना है, अखबारों के पास एक बाध्यता है कि 12 बजे रात के बाद या 3 बजे सुबह के बाद अखबारें नहीं छप सकती, फर्स्ट पेज को रोक के रखा जाता है, उसके बाद अखबार निकालना ही है। तो एक अपने अंदाज पर कि भाई नौ आलमीरा में है, जिस तरह से प्रभात खबर लिख रहा है कि नहीं इससे अधिक अलमीरा में पैसे थे, तो उसी अंदाज से, या फिर एक अप, अपना अपना इनपुट भी होता है।
ये अंदाज की बात नहीं है, अनऑफिशियल तो आईटी के अधिकारी हों, ईडी के हों या फिर इस तरीके के जो भी अधिकारी संपर्क में तो रहते ही हैं लोग।
हाँ, लेकिन वो भी जब तक संपर्क में रहते हैं, लेकिन जब तक वो गिन भी नहीं सकते तब तक वो बता नहीं सकते हैं। वो तो किलो के हिसाब से बता नहीं देंगे कि दो क्विंटल है, तीन क्विंटल है, तो वो जब तक गिना नहीं जाए तब तक नहीं हो सकता। तो मैं बता रहा था कि एक तो ऐसी कार्रवाई जब चलती है, दूसरा जब कोई भ्रष्टाचार का मामला उजागर होता है तो अंदाज के आधार पर ही छपता है। आप देखिए कि झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री मधु कोड़ा का ही उदाहरण ले लीजिए, अखबारों में लगातार खबर छपी कि चार हज़ार करोड़ रुपए का जो है घोटाला हुआ है, भ्रष्टाचार हुआ है। आज वही मधु कोड़ा कोर्ट में अकेले खड़े होते हैं, कोई मीडिया कवर करने के लिए भी नहीं जाता है जब मधु कोड़ा का केस चलता है, और वो पूछते हैं कि भाई चार हज़ार करोड़ कहाँ गया, जो अखबारों में खबर छप रही थी जिसके आधार पर पीआईएल हुआ, वो पैसा कहाँ है। तो ये अभी खबरें छप रही है।
एक स, एक एक सवाल जो है सनी, वो अब ये उभरता है कि अखबारों का काम है, हमारा काम है कि हम लोग एक आंकड़ा दें, अनऑफिशियल ही सही जो जानकारी मिलती है हम लोग जारी कर देते हैं, लेकिन अब तक इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के तरफ से कोई आधिकारिक सूचना नहीं है।
हाँ।
इस परिस्थिति में कि जब देश का प्रधानमंत्री इस खबर को ट्वीट कर चुके हैं, ऐसे में क्या इनकम टैक्स या फिर ऐसे मौक़ों पे जो दूसरे विभाग हैं उनकी जिम्मेवारी नहीं है कि आप जिस जिस खबर को लेकर के पूरा देश चर्चा कर रहा है आपको एक सार्वजनिक तौर पे जारी कर देना चाहिए?
मुझे लगता है कि जब गिनती पूरी हो जाएगी हो जाएगी, कार्रवाई पूरी हो जाएगी, तो इस मामले में चूंकि प्रधानमंत्री ने ट्वीट कर दिया है और ये मामला देश भर में छाया हुआ है, तो कोई ना कोई ऑफिशियली आज या कल तक मुझे लगता है कि ये जानकारी इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की तरफ से आ जाएगी।
मतलब ऐसी कोई व्यवस्था नहीं है, चूँकि आप क्राइम, आईटी और ईडी वगैरह ये सब देखते रहे हैं लंबे अरसे तक, तो ऐसी कोई व्यवस्था नहीं है कि जैसे आपको याद होगा कि यह व्यवस्था में भी है कि अगर कोई बड़ा नेता पदाधिकारी अगर अस्पताल में एडमिट होता है तो डे, डेली जो है उसका शाम में एक मेडिकल बुलेटिन जारी हो जाता है। तो पर डे क्या कोई ऐसी जानकारी नहीं दी जा सकती है कि भाई आज कितने पैसे आए? चूँकि पब्लिक तो दे, देख ही रही है इस खबर पे सबसे ज़्यादा जो है झारखंड ही नहीं पूरे देश भर के लोग देख रहे हैं। जब से ये तस्वीर तैर रही है, तस्वीर तो इनकम टैक्स के अधिकारियों ने ही ली होगी है, कोई अंदर जाकर के तो मीडिया के लोग खींचे नहीं हैं। तो आप जब तस्वीर बाहर कर रहे हैं आप तो आप एग्जैक्ट डाटा भी तो आप जारी कर सकते हैं।
बिल्कुल, तस्वीर जा, जारी करने की परंपरा देखिए ये हाल फिलहाल ही मुझे लगता है कि ज़्यादा हुई है।
ईडी ने किया है शुरू।
आप ईडी जो है वो नोट से ईडी लिखकर जारी किया, उसके बाद अभी इनकम टैक्स, चूँकि जो वहाँ के छापेमारी करने पहुँचते हैं अधिकारी, वो अपने ऊपर के अधिकारी को फ़ोटो खींच के दिखाते हैं और बताते हैं, फिर ऊपर से या फिर नीचे से जहाँ कहीं भी वो फ़ोटो लीक होता है और मीडिया में आ जाता है। तो अब चूँकि ये हो गया है प्रकरण, अब उसके बाद देखिए कि कब तक ऑफिशियली रूप से ये जानकारी दी जाती है।
पांडे जी, आपसे जो सवाल है, जिस तरीके से बीजेपी ना केवल झारखंड में बल्कि पूरे देश भर में जो है इसको लेकर के प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही है, दिल्ली में भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस गौरव भाटिया ने किया है, बाबूलाल जिस तरीके से इसको लेकर के आक्रामक हैं, प्रधानमंत्री ने ट्वीट कर दिया है, तो क्या ये आने वाले वक्त में जब सीधे चुनाव में जा रहा है झारखंड, लोकसभा हो या फिर विधानसभा हो, क्या ये धीरज साहू सेंटर में रहेंगे
Dheeraj Sahu का नाम सेंटर में रहेगा, लेकिन निशाने पे कांग्रेस होगी। अभी बैठ हाँ, झारखंड में अभी बैठक हो रही है बीजेपी में।
निशाने पे हेमंत सोरेन भी होंगे।
बीजेपी में इसकी बाकायदा रणनीति तैयार हो रही है कि कैसे इसको घर घर तक पहुंचाना है इस खबर को। मतलब इसको लेकर बीजेपी आगे आने वाले दिनों में धरना प्रदर्शन, रोड शो करेगी और वो बताएगी कि क्यों हम कांग्रेस मुक्त भारत बोलते हैं, कांग्रेस मतलब भ्रष्टाचार हम क्यों बोलते हैं। वो इसको नैरेटिव इस तरीके से डालने की कोशिश करेगी। इसकी रणनीति तैयार हो रही है बाकायदा।
क्या आपको ये भी एक वजह लगता है कि छत्तीसगढ़ में जिस तरीके से कांग्रेस एज में थी, लग रहा था कि कांग्रेस ही जीतेगी वहाँ पे, लेकिन वो हुआ नहीं। और जब परिणाम आने के बाद कई सारे उसके आधार बताए गए, उसमें जो एक सबसे बड़ा रीज़न बताया जा रहा है कि महादेव ऐप को लेकर के जिस तरीके से प्रधानमंत्री ने उसको भ्रष्टाचार से जोड़ा और आम लोग जो है उसको उससे कनेक्ट किए, तो क्या अभी से भ्रष्टाचार का मुद्दा के तौर पे इसको एक तरीके से उभारने की कोशिश है? प्रधानमंत्री खुद ने इसको जो है टॉस कर दिया है, तो ऐसे में जाहिर सी बात है कि अब जो बीजेपी के जो यहाँ के स्टेट के प्लेयर हैं वो तो खेलेंगे ही।
झारखंड में तो भ्रष्टाचार ही मुद्दा रहेगा, चाहे वो लोकसभा में हो या विधानसभा में हो, लेकिन देश भर में बीजेपी भ्रष्टाचार को ही मुद्दा अहम बनाएगी। देखिए, भ्रष्टाचार, राम मंदिर, धारा 370 और महंगाई, बीजेपी आमतौर पे यही करती थी। कई चुनाव में देख लेंगे, चौदह में भी आई इसी मुद्दे को लेकर, उन्नीस में भी आई इन्हीं मुद्दे को लेकर। इसमें से एक छिटक गया सिर्फ महंगाई, बाकी सारा मुद्दा वही था। अब चूंकि अयोध्या में मंदिर बन रहा है, अब कुछ ही दिन, हाँ, तो वो मुद्दा हट जाएगा।
बाईस जनवरी को पूजा भी होना,
370 अभी फिर से आ गया है उस वजह से कि भाई कश्मीर वाला मुद्दा जो चल रहा है और जो आ, उस हाँ, तो उसको लेकर सुप्रीम कोर्ट में भी सुनवाई होनी है।
दो दो विधेयक जो है।
तो ये सब मुद्दे तो रहेंगे ही रहेंगे, लेकिन बीजेपी पूरे देश में ये घूम घूम कर बताएगी कि देखिए हम हैं तो भ्रष्टाचार नहीं होगा, कांग्रेस आएगी तो भ्रष्टाचार होगा, तुष्टिकरण होगा। इस तरीके का वो पूरी के पूरे तरीके से नैरेटिव सेट करेंगे और इसकी तैयारी और इसकी शुरुआत मतलब झारखंड बीजेपी ने कर दी है।
एक सवाल सनी आपसे है, उसके बाद हम लोग इसको बंद करेंगे वीडियो को। क्या हेमंत सोरेन से जोड़ना सीधे तौर पे धीरज साहू, जबकि सब लोगों को मालूम है कि वो शराब कारोबार से उनका पूरा परिवार जुड़ा हुआ है, इस पैसे को जिस तरीके से बाबूलाल मरांडी हेमंत सोरेन से जोड़ रहे हैं, क्या ये नहीं लग रहा है कि बहुत जल्दबाजी है, जबकि इसको लेकर के तो कोई एविडेंस है नहीं?
हाँ, टेक्निकली तो मुझे लगता है कि फ़िलहाल जोड़ना सही नहीं रहेगा, लेकिन कयास तो कई तरह के लगाए जा रहे हैं। और बाबूलाल मरांडी चूँकि झारखंड के मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं और बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष हैं, अगर वो कुछ बोल रहे हैं तो ज़रूर उनके पास कुछ होगा। लेकिन आप देखिए कि जिस व्यक्ति के बारे में हम लोग चर्चा कर रहे हैं, जिनके यहाँ छापेमारी चल रही है, वो एक समय ऐसा भी था कि वो झारखंड के धीरू भाई अंबानी भी कहे जा रहे थे। और ऐसा भी कहा जाता है कि इंदिरा गांधी जब प्रधानमंत्री थी, जब वो आती थी झारखंड तो उनके घर पर वो रहती थी। तो आप समझिए कि वो एक संपन्न परिवार है और इतना बिजनेस उनका जिन जिन राज्यों में छत्तीसगढ़, झारखंड वगैरह में जो फैला है, उड़ीसा में फैला हुआ है, तो शराब के कारोबार से जुड़े हुए हैं, तो पैसों का तो बहुत बड़ा लेन देन होता ही है। और देखिए कि जहाँ कहीं भी पैसों का अधिक लेन देन होता है, जिसके पास कैश का ज़्यादा कारोबार है और जितने भी कैश के अवैध कारोबार करने वाले लोग हैं, वो उनसे उनसे उनका संपर्क रहता है और उसी जगह पर उस पैसे को रखा जाता है। लेकिन इसीलिए रखा जाता है कि ताकि उनके यहाँ अगर छापेमारी पड़ती है तो वो तुरंत उसका हिसाब ऑफिशियली आधिकारिक रूप से दे सकें और बता सकें, गलत को सही बता सकें। तो अब अगर बाबूलाल मरांडी इस हिसाब से जोड़कर कह रहे हैं तो बाबूलाल मरांडी के कहने का मतलब तो यही है कि झारखंड चुनाव में किस तरह से पैसे खर्च करना है उसके लिए उनके यहाँ पैसे रखे गए थे। लेकिन कुछ लोग तो ये भी कह रहे हैं कि अभी जो बगल के ही राज्य छत्तीसगढ़ में चुनाव संपन्न हुआ है, हो सकता है कि वहाँ का भी बचा हुआ पैसा लाया गया हो या फिर वहाँ खर्च करने के बाद बच गया हो तो फिर रखा गया हो।
ये तो चर्चा की बात है, कई तरीके की चर्चा चलेगी।
ये तो चर्चाएं कई तरह की है। हाँ,
एक आखिरी सवाल है पांडे जी, सवाल यह है कि अगर 200 करोड़ या फिर कोई भी एक जो ठोस अमाउंट अगर पे आईटी के तरफ से जारी किया जाएगा कि इतना पैसा मिला कैश, कानून क्या कहता है, क्या ये पूरा का पूरा भ्रष्टाचार का पैसा है, इसको ये मान लेना चाहिए पब्लिक को, या फिर इसका हिसाब देने का वक्त जो है धीरज साहू या फिर उनके कंपनी या फिर उनके परिवार के लोगों को मिलेगा?
पूरा का पूरा समय मिलेगा उनको ध्यान देने का, लेकिन 100% पेनल्टी लग जाता है एट वंस, क्योंकि आप 2 लाख से ऊपर एक्सीड नहीं रख सकते। तो आपने पैसा रखा, पैसा जब्त हुआ, अब इसका हिसाब दीजिए, तत्कालिक ये पैसा आ जाता है इनके पास, आईटी के पास।
आईटी के पास।
अब आईटी अगर हिसाब संतोष हुआ तो ठीक है, नहीं तो 100% प्लस पेनल्टी लग जाएगा कि इतना पैसा आप जमा कीजिए। फिर वो ट्रिब्यूनल में जाएंगे, ट्रिब्यूनल जो आदेश देगा उसके अनुसार उनको अनुपालन करना होगा, नहीं तो वो कोर्ट जाएंगे, उनको हिसाब देना ही होगा। और नहीं तो इतने पैसे का अगर वो कहते हैं कि नहीं ये हमारे हिसाब से आय से अधिक संपत्ति है हमारे पास, तो 100% तक पेनल्टी लगता है।
मतलब ये सी, सीधे तौर पे भ्रष्टाचार का पैसा है, ये पूरा का पूरा काला पैसा है, क्या इसको माना जाना चाहिए ऐसे? क्योंकि पब्लिक तो वो जो नोटों की तस्वीर देख रही है उसको तो सीधे तौर पे इसी तरीके से समझेगी।
नहीं, आपने पूछा पांडे जी से सवाल कि इसका नुकसान क्या होगा। नुकसान बहुत कुछ नहीं होना है, क्योंकि उसका अभी इनकम टैक्स का प्रोसेस यही है। अगर किसी भी व्यक्ति के घर छापा पड़ता है और उसके घर मान लीजिए कि आधा किलो अगर सोना मिल जाता है, पैसा मिल जाता है, तो आईटी का एक अपना नियम कानून है और उस हिसाब से चलता है। अगर आपके घर में लड़की है, प्रति व्यक्ति आप 250 ग्राम सोना रख सकते हैं। अगर 250 ग्राम सोना प्रति व्यक्ति से अधिक आपके पास है तो उसके बाद का आपको हिसाब देना होगा कि आपने कैसे खरीदा, लेकिन उतना आप रख सकते हैं। तो कैश के मामले में भी आ, जिस तरह से नियम है, अगर उससे अधिक उनके पास पैसा है तो उसके बाद उन, उन, उनको हिसाब देना होगा। लेकिन यही है कि तब तक ये पैसा आईटी के पास रहेगा और ये सुनवाई चलेगा। लेकिन जहाँ तक नुकसान है तो इमेज डेंट होने का सबसे बड़ा नुकसान है, और जिसकी बात अब से थोड़ी देर पहले बाबूलाल मरांडी ने कही और जिसको लेकर प्रधानमंत्री ने ट्वीट किया, एक इमेज जो बनाया गया उस इमेज के जरिए, एक इमेज जो धीरज साहू ने बनाया था और उस उससे कांग्रेस को आ, मुझे लगता है कि बहुत बड़ा नुकसान होगा। पैसों का तो बहुत ज़्यादा नुकसान नहीं होना है।
और भी बहुत तत्कालिक समस्याएँ आ जाती है। उनकी कंपनी से जितने लोग एसोसिएटेड हैं सबका अकाउंट आईटी सीज कर देता है, कोई लेन देन नहीं होता है, तो अकाउंट का पैसा अकाउंट में रह जाता है। कई लोगों की स्थिति बहुत बुरी हो जाती है। अगर मान लीजिए देनदार बाहर का नहीं है, उनको फिर कर्ज पे ही जाना पड़ता है, क्योंकि कैश रखा हुआ फंस गया और अकाउंट वाला भी फंस गया, तो वो एक समस्या आ जाती है। लेकिन धीरज साहू जैसे बड़े बिजनेसमैन के लिए समस्या ये नहीं है, कांग्रेस और जेएमएम के लिए समस्या ये है कि आपको बताना होगा। अब कांग्रेस मान लीजिए क्यों वो बाबूलाल हेमंत सोरेन को इससे एसोसिएट कर रहे हैं, ताकि कल अगर जेएमएम प्रेस कॉन्फ्रेंस करे तो ये बात कहे कि ये पैसा का कोई लेना देना नहीं है हेमंत जी से, तो भाई किसी से लेना देना है ना, तो चलिए ईडी से जांच करा लेते हैं, सीबीआई से जांच करा लेते हैं, तो फिर वो बात वही कहेंगे जो बीजेपी मांग कर रही है। तो अपने को डिफेंड करना और अपने साथी को भी डिफेंड करना, ये एक ट्रिक होगा।
कुल मिलाकर के अगर आप इन सारी बातचीत को सुनेंगे और समझेंगे तो सबसे जो पहला नुकसान जो तत्काल जो दिख रहा है वो इमेज का डेंट होने का ही है, इमेज पे क्वेश्चन मार्क लगने का है। इसके बाद जो कानून कहता है उस, उस हिसाब से कानून अपना काम करेगी, आईटी अपना काम करेगा। लेकिन आप नोटों की तस्वीर देखते रहिए, मुस्कुराते रहिए, क्योंकि प्रधानमंत्री भी मज़ा ले रहे हैं। शुक्रिया।
The followup.in. Like, share, and subscribe.